राधे राधे मित्रों, दोस्तों, क्या आप लोगों को पता है, एक बार राधे रानी माँ के पाँव में घाव लग गया और राधे रानी माँ के पाँव में जब उनकी सखियों ने वो घाव देखा तो उन्होंने राधे रानी माँ से पूछा कि राधा, तुम्हें ये चोट किस प्रकार लग गई और तुम्हें इस घाव पर मलहम क्यों नहीं लगाती हो ताकि ये जल्दी भर जाए? तो राधे रानी माँ ने बताया कि मेरे ये एक बार मैंने कृष्ण जी की मुरली छीन ली थी अट्ठास में, तो खेलते खेलते उन दोनों कृष्ण भगवान के पाँव के नाखून से राधा जी के पाँव में वो चोट लग गई और राधा रानी माँ तब से उस चोट को लेकर घूम रही है। तो उन्होंने कहा, राधा रानी माँ की सखियों ने कि कृष्ण जी तो कब के यहाँ से मथुरा चले गए, तुम कब की बात कर रही हो? तो राधा माँ ने कहा कि मैं जब भी मैं जब भी सोती हूँ तो कृष्ण मेरे स्वप्न में आते हैं और रोज़ मेरी इस चोट पर मलहम लगाते हैं, इसलिए मैं इस घाव को, ये घाव मुझे बहुत प्रिय है, इसलिए मैं इस चोट को भरने नहीं देती। जब तक ये चोट रहेगी तब तक कृष्ण रोज़ मेरे सपने में आएंगे और मेरे इस घाव पर खुद ही मलहम लगाएंगे। हाँ दोस्तों, ऐसा अद्भुत प्रेम है राधा माँ और श्री कृष्ण जी का। दोस्तों, आप सब लोगों को भी अगर ये उनके प्रेम पर अति विश्वास है जो कि, तो आप लोग हमारे चैनल को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं और कमेंट कर सकते हैं। इसलिए दोस्तों, राधे रानी माँ अपने पाँव की चोट को, अपने घाव को कभी नहीं भरने देती थी ताकि कृष्ण भगवान रोज़ उनके स्वप्न में आए और उनके पाँव पे मलहम लगाएं और वो रोज़ अपने प्रिय श्री कृष्ण से मिल सके। ऐसा अद्भुत प्रेम है दोस्तों राधे माँ और श्री कृष्ण जी का। तो बोलो राधे कृष्ण की जय।